So hello my family, तो कैसे हैं आप सब? होप आप सब बहुत बहुत अच्छे होंगे। सो गाइस, आज हम कंपेयर करने वाले हैं Real Estate को स्टॉक मार्केट से। First of all real estate को जो कंपेयर किया जाता है ना, वो हमेशा स्टॉक मार्केट से ही कंपेयर किया जाता है। बहुत ही रेयर है कि आपकी Real Estate को और किसी फील्ड से कंपेयर कर रहे हो। सो आज हम जानेंगे why real estate is better than stock market. अब जो स्टॉक मार्केट के अंदर इन्वेस्ट करते हैं तो नो डाउट वो कहेंगे कि भैया stock market is much better than real estate, and जो Real Estate के अंदर इन्वेस्ट करते हो कहेंगे real estate is much better than stock market. आप कमेंट करके बताओ as according to you real estate is better और stock market is better. As according to me मैं आपको बता देता हूँ why real estate is better than stock market. So अगर हम बात करते हैं फर्स्ट पॉइंट की, first of all real estate के अंदर किसी भी तरह का स्टॉप लॉस नहीं होता। अगर आपने किसी भी प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट किया है then you have to hold for a long term. आपको पता है कि आप ऐसा नहीं है कि आपने कोई एक करोड़ की प्रॉपर्टी ली और आप एक साल के बाद ही बेचना चाहोगे। आपने अगर प्रॉपर्टी ली है तो मिनिमम टू मिनिमम पांच साल, छह साल, दस साल, पंद्रह साल आप होल्ड करना चाहेंगे, क्योंकि आपको पता है जितना टाइम तक आप होल्ड करोगे उतना अच्छा एप्रिसिएशन आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। Real Estate में तो आपको लॉन्ग टर्म होल्ड करना होता है, बट जो स्टॉक मार्केट की बात करते हैं तो स्टॉक मार्केट में क्या है ना, आप बहुत ज्यादा लॉन्ग टर्म होल्ड नहीं कर पाते हो। और मैं ये नहीं कह रहा कि सब नहीं कर पाते हैं, मोस्टली पब्लिक की बात कर रहा हूँ। देखो हर एरिया के अंदर एक एक्सपर्ट बंदे होते हैं, Real Estate में भी बहुत एक्सपर्ट मिल जाएंगे, स्टॉक मार्केट में भी एक्सपर्ट मिल जाएंगे। यहाँ पे मैं मेजोरिटी की बात कर रहा हूँ। Real Estate के अंदर majority public long term hold कर पाती है, बट इन स्टॉक मार्केट में mostly public long term hold नहीं कर पाती है। ठीक है, यहाँ पे क्या होता है, आपके सामने लाइव चल रहा होता है कि यार हाँ आज रेट ज्यादा हो चुके हैं, आज बेच देता हूँ, आज कम, आज स्टॉक मार्केट डाउन जा रही है तो मैं आज सेल कर देता हूँ। ठीक है, depends on the mindset person to person. So real estate यहाँ पे पॉइंट जीत जाता है कि Real Estate के अंदर आप लॉन्ग टर्म आपको करना ही होता है। It's not a small amount कि आपने दो चार पांच दस बीस हजार रुपए लगाए हैं, यहाँ पे एक अच्छा हैंडसम अमाउंट लगता है तो आपको लॉन्ग टर्म होल्ड करना ही होता है। अगर हम बात करते हैं सेकंड पॉइंट, Real Estate के अंदर मोस्टली पब्लिक लोन लेती है। लोन लेती है मीन जो मिनिमम टाइम पीरियड होता है लोन का वो अप्रॉक्स दस साल से लेके बीस साल तक का होता है। देखो दो चार पांच साल के लिए तो बहुत ही रेयर कोई बंदा होगा जो इतना कम टाइम के लिए लोन लेगा। फिर तो लोन लेने की जरूरत ही नहीं है ना। चार साल के अंदर प्रोजेक्ट डिलीवरी होता है, चार से पांच साल के अंदर अगर फ्रेश प्रॉपर्टी लेते हैं, चार पांच साल का तो आपको वैसे टाइम मिल जाता है पेमेंट के लिए। ठीक है, सो जो इस Real Estate के अंदर मिनिमम जो मुझे लगता है दस साल से लेके बीस साल तक के लिए पब्लिक लोन लेती है। दस साल के लिए लिया है तो मीन्स आप दस साल के लिए तो स्टक हो चुके हो। दस साल के लिए तो आपको प्रॉपर्टी होल्ड करनी ही होगी एट एनी कॉस्ट। जो मैक्सिमम टाइम पीरियड है वो बीस साल भी है, पच्चीस साल भी है। अगर आप बीस साल से पच्चीस साल तक रुक गए हो किसी प्रॉपर्टी को लेके तो it's mean आप बहुत अच्छा एप्रिसिएशन लेके निकलने वाला है। सिंपल से एक एग्जांपल दे रहा हूं, हमने ही एक सेक्टर इलेवन के अंदर प्लॉट खरीदा था आज से बीस साल पहले। ठीक है, सौ गज के प्लॉट वहां पे कटे हुए थे, आज से बीस साल पहले खरीदा तो उस टाइम पांच लाख रुपए का हमने प्लॉट लिया था। आज, आज के अकॉर्डिंग अप्रॉक्स वन लाख के आसपास वहां पे प्राइस हो रहा है, एक लाख रुपए गज का अप्रॉक्स प्राइस है। कोई एक लाख पांच भी मांगता है, कोई नाइन्टी फाइव भी मांग लेता है। ठीक है, सो एप्रिसिएशन देख रहे हो आप कितना है, बीस गुना एप्रिसिएशन हो चुका है बीस साल के अंदर।
तो लॉन्ग टर्म आप होल्ड करोगे, नो डाउट बहुत अच्छा एप्रिसिएशन लेके निकलोगे। तो नेक्स्ट पॉइंट की अगर हम बात करते हैं, Real Estate के अंदर आप जब भी इन्वेस्ट करते हैं ना, आप बहुत सोच समझ के करते हैं, आप बेस्ट लोकेशन सेलेक्ट करते हैं, आप बेस्ट बिल्डर सेलेक्ट करते हैं। वजह क्या है, आपकी लाइफ का हार्ड एंड मनी है, आपने बहुत ही स्ट्रगल करके, बहुत ही मेहनत करके वो पैसा कमाया होता है। एंड ये छोटा अमाउंट नहीं होता, कोई दस पाँच हजार रुपये नहीं होते, एक हैंडसम अमाउंट होता है, पचास लाख रुपए, एक करोड़ रुपए, डेढ़ करोड़ रुपए, तीस लाख रुपए। जो मिनिमम जो प्रोजेक्ट आते हैं अफोर्डेबल के, वो थर्टी थ्री लाख रुपीज से स्टार्ट हो जाते हैं। तो मीन्स आप कह सकते हैं thirty three lakh rupees is the minimum amount, ठीक है। सो आप जब भी इन्वेस्ट करते हैं ना, बहुत ज्यादा सोच समझ के, बहुत सर्वे करके, बहुत ही घूम कर मार्केट में पचास बंदों से बात करके जब जाके आप इन्वेस्ट करते हो, सो उसका आपको रिजल्ट अच्छा मिलता ही मिलता है अगर आप लॉन्ग टर्म होल्ड कर लेते हैं। बट स्टॉक मार्केट में क्या है ना, जब भी आप स्टॉक मार्केट में आप एंट्री करेंगे ना, फर्स्ट ऑफ ऑल आप मल्टी बैगर स्टॉक्स को उठाने की कोशिश करते हैं। कोई भी बंदा नया अगर Real Estate में, अ, स्टॉक मार्केट में जाता है तो सबसे पहले क्या करता है, मल्टी बैगर स्टॉक को चूज करने की कोशिश करता है। वो सोचता है कि दो जो भी स्टॉक चार रुपए, पांच रुपए, दो रुपए में मिलते हैं उनको जल्दी से ले लो और भैया कुछ टाइम होल्ड कर लो और हम करोड़पति बन जाएंगे। ये मेंटेलिटी होती है। बट स्टॉक मार्केट के अंदर आपको लूज करना ही पड़ता है स्टार्टिंग में मनी। सो जो देखा गया है स्टॉक मार्केट के अंदर ना, मोस्टली पब्लिक लॉस ही खाती है एंड Real Estate के अंदर मोस्टली पब्लिक प्रॉफिट में ही रहती है। मैं ये नहीं कह रहा सब बंदों की बात नहीं कर रहा हूँ, Real Estate की में भी ऐसा नहीं है, काफी बंदों को लॉस होता है, बट मैं मोस्टली मेजोरिटी की बात कर रहा हूँ। मेजोरिटी पब्लिक स्टॉक मार्केट में हमेशा प्लस मिलेगी, स्टॉक मार्केट के अंदर मेजरली पब्लिक लॉस में मिलेगी। किसी भी बंदे से हम बात करते हैं स्टॉक मार्केट में, हमने तो बहुत रेयर सुना है कि हाँ भाई कोई प्लस है, कोई डेडिकेटेड कर रहा है सिर्फ इसी फील्ड के अंदर ही है तो मे बी वो प्लस में हो सकता है, अदरवाइज कोई एक घंटे दो घंटे के लिए कर रहा है या पार्ट टाइम कर रहा है तो बहुत रेयर है जो मैंने प्लस में देखे हैं। आप चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट में। स्टॉक मार्केट के अंदर क्या है ना, रिस्क बहुत है, Real Estate में रिस्क नहीं देखने को नहीं मिले आपको। देखो 2016 से पहले नो डाउट रिस्क हुआ करता था जब रेरा नहीं था। रेरा आने के बाद रिस्क बहुत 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 रेयर रह गया है। कोई सौ में से कोई एक दो प्रोजेक्ट है जिसमें इशू आ जाए, अगर इशू भी आ गया है तो गवर्नमेंट बैठी है उसको सेटल करने के लिए, ठीक है जी। Real Estate के अंदर रिस्क बहुत कम है, स्टॉक मार्केट के अंदर रिस्क फैक्टर बहुत ज्यादा है। बट Real Estate में आपका पैसा ना जीरो नहीं हो सकता कभी। हाँ, स्टॉक मार्केट के अंदर आपका पैसा जीरो हो सकता है, ठीक है। स्टॉक मार्केट के अंदर सौ का स्टॉक पांच पे, दस पे, बीस पे पहुंच सकता है, बट यहाँ पे आपके रेट इतने डाउन नहीं हो सकते। यहाँ पे तो ज्यादा से ज्यादा क्या होता है, एक लाख रुपए का रेट चल रहा है तो 95 का हो गया, 90 का हो गया। आपने ये कभी नहीं सुना होगा कि एक लाख रुपए का रेट है, एक लाख रुपए पर गज का रेट है और जो रेट है वो बीस हजार रुपए गज का हो चुका है। ये आपको कहीं सुनने को नहीं मिलेगा। अगर सुना है तो प्लीज मुझे जरूर बताइएगा, कमेंट जरूर कीजिएगा। किसी भी फ्लैट का अगर प्राइस है दो करोड़ रुपए, आपने कभी नहीं सुना होगा कि दो करोड़ का फ्लैट है एक करोड़ का हो गया, ये कभी नहीं सुना होगा आपने। दो करोड़ का है, एक नब्बे का हो गया होगा, बहुत ही गंदी मार्केट चल रही तो एक अस्सी का हो गया होगा। इससे ज्यादा बड़ा लॉस आपको कभी देखने को नहीं मिला होगा इन Real Estate. अगर आप यही प्रॉपर्टी जो लॉस दे रही थोड़ा टाइम और होल्ड कर लो तो कहीं ना कहीं आपको प्रॉफिट देके ही जाएगी। मल्टीपल ऑफ एग्जाम्पल्स है, कॉल भी कर सकते हैं। ऐसे भी प्रोजेक्ट्स हैं जिन्होंने तीन तीन गुना भी प्रॉफिट दिया है within a four year, within a four year तीन तीन गुना भी प्रॉफिट दिया है। तो स्टॉक मार्केट के अंदर ना आप हंड्रेड परसेंट भरोसा नहीं कर सकते किसी भी बैंक के, किसी भी स्टॉक के आपने अगर शेयर्स खरीद रखे हैं वो कभी भी फ्लक्चुएशन, अच्छी खासी फ्लक्चुएशन आपको देखने को मिल सकती है in stock market. Real estate के अंदर आपको दो इनकम देखने को मिलती है, एक तो है आपकी रेंटल इनकम, एक आती है एप्रिसिएशन इनकम। किसी भी प्रॉपर्टी में अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्ट करते हैं, जो मेन इनकम जो मैं काउंट करता हूं वो है एप्रिसिएशन इनकम। अगर आपने एक करोड़ की प्रॉपर्टी खरीदी है, आपने पांच साल वेट किया है, वो प्रॉपर्टी आपकी डेढ़ करोड़ की होगी, मींस पचास लाख रुपए का आप एप्रिसिएशन लेके बैठे हो चार से पांच साल के अंदर। और हमारे पास ऐसी भी काफी प्रॉपर्टीज है जिन्होंने चार साल के अंदर दुगने भी किया है, तीन गुना भी पैसा किया है। सो एप्रिसिएशन यहाँ पे आपकी पहली इनकम है। सेकेंडरी इनकम आप कह सकते हो रेंटल इनकम। और रेंटल इनकम में भी जो मैंने काफी सारी वीडियो देखी है, सर्वे किया, कहते हैं तीन परसेंट का आरओआई मिलता है, साढ़े तीन परसेंट का आरओआई मिलता है। अगर आप बाइंग, अगर आप इनिशियल स्टेज पे आपने प्रॉपर्टी बाई की है, मींस प्री लॉन्च पे आपने प्रॉपर्टी बाई की है, देन गाइज आप यकीन मानो छह छह परसेंट, सात सात परसेंट का आरओआई आपको मिलता है। इट्स ऑन यू कि आप कब इन कर रहे हो मार्केट में। अगर आप ऑलरेडी एप्रिशिएटेड प्रॉपर्टी ले रहे हैं तो नो डाउट आपको तीन साढ़े तीन का आरओआई मिलता है। अगर आप इनिशियल स्टेज पे एंट्री ले रहे हो, ठीक है, नो डाउट आपका चार साल तक रेंट नहीं आएगा, बट जब चार साल बाद रेंट आएगा ना, जो रेंट की आरओआई निकल के आएगी वो छह परसेंट सात परसेंट तक की आरओआई निकल के आएगी। सो डिपेंड करता है आप मार्केट में कब इन है, कब आउट ले रहे हैं, कब एग्जिट ले रहे हैं एंड कब इन ले रहे हैं। तो ये मैटर बहुत करता है रियल एस्टेट के अंदर। सो ये भूल जाओ कि रियल एस्टेट के अंदर आपको आरओआई अच्छी नहीं मिलती है या रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी में आपको आरओआई नहीं मिलती है। आप कॉल करिए, मेरे पास मल्टीपल ऑफ एग्जांपल्स है, मैं आपको आरओआई टेन टेन परसेंट की आरओआई दिखा दूंगा, बारह बारह परसेंट की आरओआई दिखा दूंगा आपको इन रियल एस्टेट। जी हाँ, रियल एस्टेट की बात कर रहा हूँ, बारह बारह परसेंट की आरओआई, ठीक है, उसकी क्योंकि सारी कैलकुलेशन करके बता रहा हूँ, मेरे पास एग्जांपल्स है, मल्टीपल ऑफ एग्जांपल्स है। एक एग्जांपल की बात नहीं कर रहा, मैं एक प्रॉपर्टी की बात नहीं कर रहा, मेरे पास मल्टीपल ऑफ प्रॉपर्टी जिसने छह छह परसेंट का आरओआई दिया, बारह बारह परसेंट का आरओआई दे रहे हैं। रियल एस्टेट के अंदर भी मल्टीपल ऑफ इन्वेस्टमेंट होती है। In residential first affordable, affordable के अंदर सबसे अच्छा आरओआई निकलता है। देन मिड रेंज जो एक करोड़ डेढ़ करोड़ दो करोड़ के बजट में आ जाती है। फिर आ जाता है हाई हाई बजट, जैसे कि पांच करोड़ छह करोड़ आठ करोड़। जितना महंगी प्रॉपर्टी होगी उतना कम आरओआई आपको मिलता है, ठीक है। जितनी सस्ती प्रॉपर्टी रहेगी उतना अच्छा आपको आरओआई मिलेगा। आज से दो ढाई साल, दो साल पहले आपको छब्बीस लाख रुपए में मिलता था अफोर्डेबल प्रोजेक्ट। आज से दो साल बाद जब वो रेडी टू मूव हो जाएगा उस टाइम अप्रॉक्स थ्री बी एच के का तीस हजार रुपए रेंट होगा। थ्री बी एच के का लिया कितने का? छब्बीस लाख का। रेंट कितना है? तीस लाख का। एप्रिसिएशन देख लो कितना हो जाएगा, ट्वेंटी सिक्स लाख रुपए की चीज आपकी नाना करते करते आपसे दो साल बाद एक करोड़ की है, हंड्रेड एंड टेन परसेंट। एंड रेंट की आरओआई देखते हैं तो आपको बारह परसेंट से से ज्यादा की आरओआई आपको देखने को मिलेगी। कैलकुलेट कर लेना, 26 की प्रॉपर्टी है, रेंट क्या आ रहा है 30,000 रुपीज। मैं आज की बात नहीं कर रहा, 2 साल बाद की बात कर रहा हूँ, और उस टाइम 30,000 रेंट नहीं होगा, उससे ज्यादा आपको रेंट देखने को मिलेगा। सो आरओआई निकाल, depend on the property to property, आप किस प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट कर रहे हो, क्या लोकेशन है, किस रेंज की प्रॉपर्टी है। सो, अब बात कर लेते हैं, अगर आप स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करते हैं तो क्या बेनिफिट्स आपको मिलते हैं। Real Estate के तो मैंने गिनवा दिए, एंड अब स्टॉक मार्केट के भी गिनवाना मेरा फर्ज बनता है। सो फर्स्ट ऑफ ऑल सबसे पहला जो, अ, आपको बेनिफिट मिलता है यहाँ पे क्या है ना, बहुत ज्यादा फंड्स की जरूरत नहीं है। अगर आपके पास 10,000 रुपए हैं, 5,000 रुपए हैं, तो आप स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट कर सकते हैं। बट इन Real Estate आपके पास एक हैंडसम अमाउंट होना चाहिए, 10 लाख, 5 लाख, 20 लाख, 50 लाख, 1 करोड़, 1.5 करोड़, 2 crore, depend on property to property. But in stock market आप 5-10 हजार रुपए से एंट्री ले सकते हैं, ये Real Estate के अंदर नहीं है। यहाँ पे क्या है ना, जो सेकंड पॉइंट है, जो एक बहुत अच्छा पॉइंट है स्टॉक मार्केट का, अगर आपको इमरजेंसी फंड चाहिए तो आप स्टॉक मार्केट के अंदर विद इन अ फ्यू मिनट आप पैसे निकाल सकते हैं। बट इन Real Estate आप एकदम से पैसे नहीं निकाल सकते, यहाँ पे आपको समय लग सकता है, मे बी 1 महीने के लग जाए, 2 महीने के लग जाए, 3 महीने के लग जाए, 4 महीने के लग जाए, इसकी कोई गारंटी नहीं, क्योंकि डिपेंड्स ऑन यू आप किस रेट पे प्रॉपर्टी बेचना चाहते हैं और उस प्रॉपर्टी को खरीदने के लिए क्या आपके पास क्लाइंट है या नहीं है, ये मैटर करता है। बट ये स्टॉक मार्केट में नहीं होता, विद इन अ फ्यू मिनट आप फंड्स निकाल सकते हैं। जो थर्ड पॉइंट आता है जो मुझे अच्छा लगता है according to me stock market के अंदर, स्टॉक मार्केट के अंदर क्या है ना, कंटिन्यू पैसा बढ़ेगा आपका 20 साल बाद भी, 30 साल बाद भी, 40 साल बाद भी, 50 साल बाद भी। बट इन Real Estate आपकी प्रॉपर्टी के जो वैल्यू है वो एक टाइम पे आके रुक जाते हैं। वो कब है? जब आपकी प्रॉपर्टी को 30 साल हो चुके हैं, 40 साल हो चुके हैं, उस टाइम आपको एप्रिसिएशन देखने को नहीं मिलेगा। नो डाउट रेंट आपको मिलता रहेगा, बट जो दूसरी फ्रेश प्रॉपर्टी होगी उस पर ज्यादा एप्रिसिएशन देखने को मिलेगा। जो प्रॉपर्टी पुरानी है, काफी 30 साल पुरानी है, उस पर ज्यादा एप्रिसिएशन आपको देखने को नहीं मिलेगा। अब बात कर लेते हैं फोर्थ पॉइंट में, स्टॉक मार्केट में क्या है ना, stock market easy to manage. आप ऑल ओवर वर्ल्ड कहीं पे भी हो, आपको क्या चाहिए, या तो फोन चाहिए या लैपटॉप चाहिए और इसके साथ आपको इंटरनेट चाहिए। आप ऑल ओवर वर्ल्ड से कहीं से भी मैनेज कर सकते हो, बट Real Estate में आप मैनेज नहीं कर सकते। अगर आपकी 10 प्रॉपर्टी है, 20 प्रॉपर्टी है, 30 प्रॉपर्टी, 40 प्रॉपर्टी, तो उसको मैनेज करना एक बहुत बड़ा टास्क हो जाता है। अगर आपकी ओल्ड एज है, 60 ईयर ओल्ड, 70 ईयर ओल्ड, तो, तो आपके लिए बहुत ही ज्यादा डिफिकल्ट हो जाएगा Real Estate के अंदर। अगर आपके बच्चे हैं वो मैनेज कर रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, अगर आपके बच्चे नहीं हैं, अ, बच्चे आपसे अलग रहते हैं, बाहर रहते हैं, तो आपके लिए मैनेज करना बहुत ही डिफिकल्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे स्टॉक मार्केट इज बेटर, आप ऑल ओवर द वर्ल्ड कहीं पर भी बैठे हैं, आप स्टॉक मार्केट इजीली मैनेज कर सकते हैं। सो गाइस ये कुछ पॉइंट्स थे स्टॉक मार्केट पे और Real Estate पे। हमें तो Real Estate में इन्वेस्ट करना अच्छा लगता है क्योंकि हमें पता है कि बेस्ट प्रॉपर्टी कहाँ पे खरीद सकते हैं, अपने इन्वेस्टर को बेस्ट इन्वेस्टमेंट कहाँ करा सकते हैं। हमने तो छह-छह महीने के अंदर भी पैसे डबल करवाए हैं एंड चार-चार साल के अंदर भी पैसे 3 गुना भी करवाएं, 4 गुना भी करवाएं, depend on property to property. So guys thank you so much. अगर आप इन्वेस्टर हैं तो आप हमें नीचे दिए नंबर पर कोऑर्डिनेट कर सकते हैं for further investment. Thank you so much for watching full video. Thank you so much. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज सब्सक्राइब कर देना और लाइक करना मत भूलिएगा। Thank you so much guys.